हालो एब्रिवन मैं हूँ दर्शन भारती और एक वारे फिर आपके सामने हाजिर हूँ फिट इंडिया की नई अपडेट के साथ फिट इंडिया क्वीज जो की यूथ एफिर्स एंड स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री करवाने जा रही है इसमें बहुत बड़े प्राइजिज हैं बहुत बड़ी एक ऑपरचूनिटी है पूरे देश के नोजवानों स्टूडेंट्स के लिए कि वह इसक不錯 करें अभी ये पूरे देश में से लिए जने हैं जो लेवल तक करके म्पीट कर बाएंगे इसमें जो अलग-लग रहेंगे इसमें स्कोल लेवल स्के बाद ऑद यूटी लेवल फिर नेशनल लेवल में सके की में की है और इसका मोटिव यही है कि हमारास लाइफ स्टाइल है वो फिजिकली एक्टिव लाइफ स्टाइल एडाप्ट करने का जो एम है इसके तहत है कि किस देश में किस परकार स्पोर्ट को बढ़ावा दिया जाए और इसी के माध्यम से जो कैश प्राइजिस मिलने जा रहे हैं वो स्कूलों में स्पोर्ट इसको बूस्ट करने के लिए स्कूलों में इसको यूज किया जाएगा सिमिलरली अगर कोई बच्चा नैशनल चैंपियन बनता है तो इसके लिए कैश प्राइज जो है वो दो लाख पचास हजार रुपे का कैश प्राइज उसको मिलने है और इसके लिए मिनिमम टू रिक् इसका तरीका क्या है, रिजिस्ट्रेशन क्या है, कैसे करनी है इसके बारे मैं आपको अगले वीडियो में बताँगा लेकिन आएजे समझते हैं कि इस क्विस्ट से क्या क्या होना है, इसका process क्या है, benefit क्या है, इसकी हम detailed अभी जानकारी हम लोग लेते हैं. तो बड़ी बात रूपीजिस के जो है प्रॉसेस में मिलने हैं ना केवल श्रूडट बलकि जो थीचर या प्रिंसिपल्स इस पुरे प्रासेस में इन्यवाल होने हैं उनको भी कैस्ट प्राइजिस मिलने वाले हर स्कूल ने क्या करना है कि अपने स्कूल से बच्चों का सिलेक्शन करना है अपने स्कूल में बेस्ट दो बच्चे चुनने हैं जो आगे जाकर के compete कर पाएंगे आगे वाले rounds में तो registration for preliminary round will be open to all schools across India तो सभी schools के लिए खुला है सभी मतलब सभी schools के लिए खुला है वो private school है वो भी apply कर सकते हैं then schools will be required to register minimum two students for the quiz on link available on fit India website ये जो website दी गई है इस link में दो बच्चे कम से कम उनको register किया जा सकता है कैसे करना है मेरे अगले वीडियो में आप देखने जा रहे हैं schools can register more than two students आप दो से अधिक भी कर सकते हैं बट क्या होगा देर विब बी नो उसमें क्या है कि minimum you have to pay 50 rupees per student there will be no upper limit for number of students to be registered कोई limit नहीं है आप 100 के 100 बच्चे स्कूल के वहां पे उनको जाइन करा दीजिए लेकिन उनके लिए आपको पे करना होगा दो बच्चों के लिए आपको पे नहीं करना होगा वो free of cost पे करेंगे देन इंपोर्टन यह है कि जो इनका preliminary round रहेगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी जो है इसको कंड़क्ट करेंगी तो रिजिस्टर सुडेंट्स मिल बी कंपीट विल कंपीट इंडिवीज्वली ओन एन ऑन लाइन प्रेटफर्म होस्टेड बाइ नेशनल टेस्टिंग एजेंसी यह होस्ट करेंगी बच्चा जो है इंडिवीज्वली वहां पर इस में पाडिस्पेट करेंगा दो क्विज्वली फ्रेंग इन वेड़ाट एंडिवी आंसरद बाइस्टू बढ़ इस वाल आपके इतने असान होने जा रहे हैं उसमें कि कोई भी बच्चा जो आठ्वी क्लास का पढ़ता है उससे उपर पढ़ता वो इसको जवाब देपाएगा रोवीजनली व आपको जो लिंक होगा क्वीज का आपका यूजर नेम आईडी पासफट जो है इंडिवीजिल वह आपको टेस्टिंग अजेंसी आपको शेयर कर देगी जब आपके रिजिस्ट्रेशन हो जाएगी उसके बाद अब अब इसमें इंपोर्टन चीज एक आपने यह भी ध्यान रात निया कि नेगीटिव मार्क विल बी गिवन पार इंकर्यक्ट आंसर अगर आपका इंकरेक्ट आंसर होगा तो इसके लिए नेगेटिव मार्किंग भी होगी. Each correct answer carries four marks. For each wrong answer, one mark will be deducted. सही सवाल होंगे तो चार नमबर मिलेंगे गलत होगा एक तो आपका एक नमबर कट जाएगा. The NTA round will be taken by individual student through mobile device with android 5 or above and internet connectivity आपको होना अनिवारे है using the dedicated mobile applications जो बताई जाएगी mobile devices within. iOS will not be compatible. ये ध्यान रखें उसको पहले से आप देख लें. फिर evaluation of results of NTA The students will be evaluated based on the scores achieved in the NTA round. If more than one student gets the same score, the younger student अब age-wise देखेंगे. यंगर को जो है वहाँ benefit मिलेगा will rank higher in the married list. The school whose student is there in the married list will qualify for the state round. जिस school के बच्ची होंगे, वो सिधा का सिधा state round या union territory round के लिए वो qualify कर जाएगा. इसके qualify करने के बाद अब जो top ranked आठ से लेकर 32 school होंगे. किसी भी state से या union territory के लिए वो next round के लिए qualify करेंगे. इसके लिए टेबल बनाया गया है कि अगर जीरो से पांच से पांच सो के करीब बच्चे होंगे किसी state या union territory तो वहां से आठ बच्चे ही select होंगे जो round के लिए है, अगले round के लिए. अगर पांच सो एक से पच्ची सो तक बच्चा है तो 16 बच्चे qualify होंगे. अगर पच्ची सो एक से के पांच सार हैं तो 24 होंगे तो इसी तरह पांच सार से उपर होंगे तो 32 बच्चे कम से कम वहां से qualify करेंगा. अब important चीज जो है वो सबसे बढ़िया बात है इसमें prizes की बात. तो समझते हैं कि prize के मिलने वाला है जो यहां पर participate करने वाले हैं. The Fit India Quiz provides an opportunity for schools and students to win cash prizes worth more than rupees 3 crore. The detailed price structure for the Fit India Quiz is as below. अब क्या होना है? यह prizes for the winners. अगर national champion कोई होगा तो 25 लाख रुपया स्कूल के मिलने वाला है. यह ध्यान किया. और individually धाई लाख बच्चे को मिलना ही मिलना है. अगर second first runner-up है नैशनल round में. पंद्रह लाख स्कूल को मिलेगा, डेर्ड़ लाख बच्चे को मिलेगा. Second runner-up है तो उसके बाद 10 लाख रुपय स्कूल को और एक लाख बच्चे को. अब स्टेट में यह union territory को champion बनता है, तो धाई लाख रुपय सीधा-सीधा स्कूल के, स्कूल के count में चला जाएगा और पच्छीस भच्चे को मिल जाएगा फॉर्स्ट runner-up होगा तो एक लाख रुपय स्कूल को दस जार बच्चे को, second runner-up होगा तो पचास जार स्कूल को मिलेगा, बांच जार बच्चे को मिल जाएगा. तो जो mentors होंगे, जो help करने वाले होंगे, जो features होंगे, जो तैयारी कर रहे हैं, उनको भी पहुत सारा इनाम मिलने जा रहा है, और एक बात ध्यान में हम रहेंगे, it is suggested that the cash prize may be utilized only for the purpose of sports and fitness, तो इसी के लिए ये सारा का सारा ही किया जा रहा है, तक कि sports को बढ़ावा दिया जाए, तो इ इस लिंक में जा करके अपने registration कर सकते हैं, registration कैसे करनी है, तो आप मेरा अगला वीडियो जरूर देखिए, अगली वीडियो के लिए तब तक दीजाए जल, नमस्कार.